मुझे करीबन 11 साल लग गए, मतलब 2010 से मैं बात कर रहा हूँ। 2010 में मैंने पहली जॉब ली, इसलिए मैं हर बार 2010 को कोट करता हूँ फॉर रेफरेंस।
मौज मौज मौज।
लाइक सपोज कि जैसे कि आप बोलते हो living on the practicality,
हम्म। hmm.
right? तो एक लेवल जैसे बंदे का है कि लाइक वो अभी जीरो लेवल पे, उसे जीरो से हंड्रेड जाना है, और एक बंदा है जो टेन लेवल पे है, उसे टेन से हंड्रेड जाना है। तो मतलब एक जो कंपैरिजन वाली जो फीलिंग होती है ना सर, वो ऑटोमेटिक आ जाती है। कितना भी हम रोकें कि यार चल ठीक है तू अपनी प्रैक्टिकलिटी पे जी, बट सडनली ऐसा होता है कि खुद की सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि लाइक कि हमें प्रैक्टिकल में जीना पड़ता है, बट हम जब दूसरे को दे, देखते हैं कि जो सेम एज का है या थोड़ा एक दो साल बड़ा है वो बहुत अच्छा कर रहा है, बट उस टाइम मैं अच्छा नहीं कर पा रहा हूँ या मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है कुछ नहीं, तो फिर उस टाइम ऑटोमेटिक कंपेरिजन एक अंदर से आ ही जाता है कि कर रहा है तुम्हारे पास क्यों नहीं है, तुम्हें भी करना चाहिए।
हम्म।
तो फिर एक दस साल का, पंद्रह साल का, बीस साल का जो टर्म होता है, फिर वो थोड़ा अंदर से डाउट क्रिएट करना स्टार्ट कर देता है कि वाई यू आर नॉट. तो वो बंदा कर रहा है अभी पता नहीं उसके पास रिसोर्स है नहीं है, बट मैं तो चलो ठीक है मैं प्रैक्टिकल लाइफ जी रहा हूँ, मुझे मेरे पास प्रॉब्लम है, रिसोर्सेज नहीं है, चलो ठीक है मुझे जॉब करनी पड़ेगी, कुछ भी करना पड़ेगा, साइड हसल करना पड़ेगा, मैं तीन से चार घंटे दूंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट मैं जब किसी दूसरे को देखता हूँ तो मतलब थोड़ा फीलिंग रहता है, वैसे मैं प्रैक्टिकल लाइफ हूँ बट किसी एक ऑटोमेटिक ये कंपेरिजन आ ही जाता है कि why I am not,
hmm.
so how tackle from this problem.
Simple solution, मेरा आंसर वही है, मेरा आंसर वही रहेगा अमन।
ये चीज़ तो थोड़ा डिफाइन करिए।
आप उनको क्यों देख रहे हो? By default you are valuing them more than you. By default you are wasting your time in seeing their executions and their results versus focusing on your executions more and more and more. मतलब आज देखो, आज, आज कितने सारे, आज चलो मेरी बात करते हैं। आपने जैसे बोला ना कि जीरो से हंड्रेड वाले एक बंदे होते हैं और कुछ लोग होते हैं टेन टू हंड्रेड जाते हैं। मैं बात कर रहा हूँ एटी टू हंड्रेड वाली बात कर रहा हूँ, ठीक है। लेट्स सपोज मैं अपनी लाइफ में मैं सोचता हूँ कि मैं दस टके पे हूँ अभी, ठीक है, और मैं सोचूंगा कि हर एक बंदा जो अभी digital marketing स्पेस में है, लेट्स सपोज राज हो गया, वैभव हो गया, uh, सिद्धार्थ राजशेखर, अवि आर्य, सौरभ जैन, जितने भी हैं, ठीक है, जो कि मार्केट में ऐसे गिने जाएंगे तो मेरे कॉम्पिटिटर्स होंगे, लेकिन मेरे बहुत ही करीबी दोस्त हैं, ठीक है। So my professional life with them is completely, so my professional life would be completely different than the personal life with them. So अभी मैं सोच रहा हूँ कि, uh, let's suppose सौरभ जैन की एजेंसी है, सौरभ जैन इतने सारे कोर्सेज बेच रहा है, uh, अवि आर्या कोर्सेज बेच रहे हैं, सिद्धार्थ राजशेखर कोर्सेज बेच रहा है, तो मैं भी तो वही करना चाहता हूँ ना, मैं भी वही करूँगा, बस मेरे को कोर्सेज ही बेचने के ताकि मैं भी ज़्यादा पैसे कमाऊँ।
तो ये तो मतलब गलत बात होगी ना। Instead right now what I am doing, I am not selling courses every single month, I am doing something crazy which is NFT projects. Why? Because, because I, I am focusing on my executions.
Right sir.
I don't care. और ये ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ कि वो आपको तुरंत होगा, मुझे भी आता था, मुझे करीबन 11 साल लग गए, मतलब 2010 से मैं बात कर रहा हूँ। 2010 में मैंने पहली जॉब ली, इसलिए मैं हर बार 2010 को कोट करता हूँ फॉर रेफरेंस, ठीक है, क्योंकि ये जब वर्क करना शुरू करते हैं ना, पैसे कमाना शुरू करते हैं, तभी हमको ये कंपैरिजन वाली बातें थोड़ी-थोड़ी ज्यादा आती है। कॉलेज में भी आती थी, स्कूल में भी आती थी, हमारा पूरा जीवन ऐसे ही जीता था। You know, when you are in school तुम कंपेयर करते थे अपने मार्क्स, एक मार्क किसी फ्रेंड का ज्यादा आ गया तो जलन होती थी। तो ये हमारा ह्यूमन माइंड ही ऐसा है, ठीक है। So it's no different, it's no different and it is not wrong as well. जब हम स्कूल में करते थे, बचपन में करते थे, कॉलेज में करते थे तो समझ के करते थे और दोस्त के लिए करते थे। और अभी जब हम कॉर्पोरेट लेवल पे करते हैं तो हम सोचते हैं कि हम गलत कर रहे हैं। क्यों गलत कर रहे हैं भाई? गलत नहीं कर रहे, हम वही कर रहे हैं जो पहले भी कर रहे थे। It's just that we are, we are just putting this on a pedestal right now over here, where we are thinking that this is a huge mistake which we as humans are making. You have to just shift your thinking over here that ये एक human psychology है, and we are by default in Indian culture, 99% of the people are trained in such a way that हमको negative जल्दी दिखता है। ऐसा बोल नहीं, ऐसा बोलने से ऐसा नहीं है कि इंडियन कल्चर में ही ऐसा है, बाहर की दुनिया में भी होगा, लेकिन मैं इंडियन कल्चर से बिलोंग करता हूँ तो मुझे इंडियन कल्चर का मालूम है, ठीक है। तो मैं और किसी के साथ कंपेयर ही नहीं करना चाहता कि वहाँ क्या है। जो जो चीजें मालूम है वो कंपेयर करता हूँ। जैसे कि वहां पर यूएस में या कहीं और फॉरेन कंट्री में देखोगे तो वहां पर 18 साल के बच्चे को जिम्मेदारी दी जाती है कि आपको पैसा कमाना है, जबकि यहाँ पर 18 साल के बच्चे को माँ बाप बोलते हैं कि हाँ तेरे को जो लेना है ले, पैसा मैं दूंगा। क्या मतलब पूरा completely opposite, you know. So अगर कंपेयर करना तो ऐसी चीजें बात कंपेयर करो। पप्पा मम्मी को बोलो कि नहीं आप पैसे मत दो, मैं खुद से करूंगा, वो तो कोई करता नहीं है। लेकिन कॉलेज और इंजीनियरिंग खत्म होने के बाद तुरंत ही अपना बिजनेस खड़ा करना है, अपना ये वो खड़ा करना है, लेकिन पापा मम्मी ने इतने लाखों रुपए जो डाल दिए उसका तो कोई नहीं सोचता है, you know. So there are so many things Aman, जब, जब मैं बोलता हूँ ना कि you don't have to compare, it is that I am, all I am trying to say is start focusing a little bit more on your own life so that you will live a better and a practical life. इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी जिंदगी में वो कंपैरिजन वाला चीज आएगा ही नहीं, आएगा, वो हमेशा आएगा, ठीक है। जब मेरे पास ये नहीं था ना, तब मुझे लगता था कि यार मेरे सारे फ्रेंड्स के पास आईफोन है। जब मेरे पास मतलब आ, चलो मैं अभी गाड़ी चलाता हूँ, ठीक है, खुद की, लेकिन मतलब मेरे पास, मैंने कभी साइक-, मेरे, मैं साइकिल पे जाता था जब मेरे सारे फ्रेंड्स एक्टिवा पे जाते थे।
So there was always always a factor in my life which I could have compared with. But शायद वो कंपेयर के साथ साथ मैं अपनी जिंदगी को प्रैक्टिकली भी ज्यादातर जीता रहता था, जीता रहता था, और उसी की वजह से शायद मैं आज जो भी हूँ वो हूँ। Alright, that in spite of all these challenges which I am seeing in you guys, I have already lived that. And still to this date, I am deciding so many things behind the scenes जो कि आपको पता नहीं चलता है। वो आपको पता कब चलेगा? दो तीन साल के बाद, जब मेरा कुछ एग्जीक्यूशन का रिजल्ट आएगा। क्योंकि अगर वो एग्जीक्यूशन फेल हुआ तो आपको पता भी नहीं चलेगा, लेकिन जब सक्सेस आता है तो पता चलेगा। मैं कोर्स क्यों नहीं बेच रहा हूं वो आपको पता चलेगा। So there are so many things which you as a human being has to take a decision, firm decision in your life, and they take 100% responsibility whether you win or lose. That's what is practical life. ठीक है, तो वो कंपैरिजन तो हमेशा रहेगा। जब मैं ये अपना NFT project launch करूंगा, by default 96% of the people will compare it with vfriends.com, which is exactly what I want now. <laughs> You know, so कभी-कभी आप जो करते हो ना वो, वो लोगों को करने दो, आप मत कंपेयर करो, बिकॉज आपको मालूम है आपने वो जो लोगों को लगता है कि ये कंपैरिजन हो रहा है या कॉपी हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, या आपके दिमाग में जो आपको लग रहा होगा अपनी जिंदगी में कि आप कंपेयर कर रहे हो, ये कर रहे हो, it is not comparing, it is just you seeing somebody and then maybe you should take that positively that हाँ ऐसा करना चाहिए मुझे। So when you are seeing somebody above you, try to take inspiration. When you see yourself above someone, you should be humble and kind. ये हमेशा याद रखना। अगर खुद को मोटिवेट करना है ना तो किसी ऊपर वाले बंदे को देखो जहां आपको पहुंचना हो, लेकिन खुद को जब काइंडनेस और हम्बल वो डाउन टू अर्थ नेचर लाना हो ना तो खुद से नीचे वाले बंदे को देखो जिसके पास शायद रोटी कपड़ा मकान भी नहीं होगा आज, लेकिन आज आप इंटरनेट पे मेरे साथ जूम पे बात कर रहे हो, so you are privileged. So ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो मैं पिछले 11 साल में ऐसा अपने माइंड को फीड करता रहता था, आज भी करता हूँ। आज मैं, आज मुझे, मैं इंटेंशनली नहीं करता हूँ, लेकिन जब आप लोगों के साथ बात कर रहा हूँ, आज मैं एक पोजीशन पे हूँ कि मैं आप लोगों से बात कर सकता हूँ, नए बंदों से बात कर सकता हूँ, नई बंदियां से बात कर सकता हूँ हर रोज, तो मेरा माइंड ऑटोमेटिकली ट्रेन हो रहा है। Why? Because if I am getting those questions, my mind is so quick now that I self audit my past and I give you practical scenarios. In a way, I'm learning myself. In a way, I'm self-auditing myself. In a way, I am actually deep diving into my own life, my own past.
Alright, सो अमन, मतलब ये तो एंडलेस टॉक है, मतलब मैं बोलता ही जाऊंगा, इसलिए मैं बोलता हूँ मतलब मत कंपेयर करो। और ये जब ये सब चीजें आएगी भी जिंदगी में आएगी, ठीक है, बट जब आ रही है ना तो उसको खाली रिप्लेस करना है एक पॉजिटिव थॉट से। उसको, उसको replace, see there is a reason why I chose that replace word. You can not ignore negativity. आप भगवान नहीं हो, कोई भगवान नहीं है। You can not ignore negativity, it will come in your life, ठीक है, क्योंकि आप भगवान नहीं हो तो आपसे भी इंटेंशनली या अनइंटेंशनली कुछ गलतियां होती रहेगी। तो karma is practical. So something negative will come in your life, it will keep on coming in your life, लेकिन उसको रिप्लेस करना है। You can not ignore it completely, you have to replace it with something positive in your life. That's where you train your mind in such a way that it becomes fucking strong positive machine. ठीक है, तो ये ऐसे ही रॉ कंटेंट मेरा नहीं बनता रहता है। मेरे को अगर 2014 में ये कोई पूछ रहा होता तो मेरे से इतना सारा नहीं बोला जाता। क्यों? क्योंकि तब एक्सपीरियंस नहीं था ना इतना। तो it comes with experience, so don't worry about this, don't freak out. 10 साल जीने का, आराम से जीने का। इसीलिए तो पेशेंट कछुआ आने वाला है आप लोगों को रेस्क्यू करने के लिए। <laughs>
During your call center job या जब आप प्रोडक्ट मैनेजर थे तब आप फ्रीलांसिंग की जर्नी, क्योंकि उस टाइम तो आपका एक personal brand नहीं था इतना अच्छा कि like people let come to you, तो आप क्लाइंट्स को रीच आउट करने के लिए क्या तरीके यूज करते थे, लाइक ऐसे अपनी फ्रीलांसिंग सर्विसेज को मतलब ऑफर करने के लिए तो क्या ऐसे तरीके यूज करते थे उनको?
हम्म। <laughs> The thing which I tell you, I used to go into the closed groups. See, मैं digital marketing trainer था and I used to take 5 batches where professionals used to come. हर एक बैच में 30 से लेके 60 लोग होते थे, ऑन एन एवरेज 40 लोग पकड़ो। तो 5 बैच ले रहा हूं, 200 लोगों को मैं पढ़ाता हूं 5 महीने। नाउ 200 लोगों में से, 200 लोग में से कम से कम 5 लोग ऐसे होते हैं जिनके पास पैसा होता है, वो खाली आते हैं सीखने के लिए, उनके पास पैसा होता है, वो करवाना चाहते हैं। अगर आप में वो काबिलियत है कि 5 महीने जब आप ट्रेन कर रहे हो, you are so practical in training people that you share the results and all those things, they will come to you. That's where I started taking projects through that as well. But मेरा एक ही थंब रूल रहा है that I never tried to scale from 5 clients to 50 clients. मैं हमेशा स्मॉल स्मॉल खेला हूं, इसीलिए मेरा डेप्थ ऑफ इन्फ्लुएंस है। आज भी मैं ये क्यों जूम कॉल खाली 20-30 लोगों के अंदर कर रहा हूं, क्यों मैंने टी शर्ट्स का सेलिंग स्केल नहीं किया? Because I still want to grow this depth of audience. मैं आप लोगों को याद रखूंगा अगले 5 साल में कि हाँ, वो पहला एक चीज किया था ना मैंने ई कॉमर्स स्टोर में, वो इन लोगों के साथ किया था।
You know, so those kind of things I have always done. That's the reason why I've never failed to get clients. मैं जब मिलता है तो उन्हीं के साथ काम करता हूँ। Then I don't focus कि मैं इसमें से कितना बड़ा करूंगा अभी तुरंत। पहले छह महीने उनको तो हेल्प कर दो, छह महीने उनके रिजल्ट्स आएंगे ना, आपको नया क्लाइंट मिलेगा ही। It's it's a thumb rule यार। हम लोग इंसान हैं, अगर इंसान को एक इंसान हेल्प करेगा ना, वो भी पैसे ज्यादा कमाने में, डेफिनेटली वो अच्छी बात करेगा आपके बारे में। सिंपल लॉजिक है। There is no complex thing. That's where I am telling you to live a practical life. People right now think that freelancing अगर करना है, क्लाइंट ज्यादा लाने हैं तो कहाँ जाना पड़ेगा? LinkedIn पे ही नेटवर्किंग करना पड़ेगा, फाइवर पे ही जाना पड़ेगा, अपवर्क पे ही जाना पड़ेगा। भैया तुम नॉर्मल जिंदगी में क्यों लोगों को मिलते हो ना, उसमें से अगर दो क्लाइंट मिलते हैं ना, अगले दो साल उनके साथ बिताओ। साला दो साल में उनको रिजल्ट नहीं दे पाओगे ना, तो प्रॉब्लम वो फ्रीलांसिंग ढूंढने में नहीं है, प्रॉब्लम आप में है। आपको अपग्रेड होना पड़ेगा फिर, अगर दो साल में भी उनको रिजल्ट्स नहीं दे पा रहे हो। So right now as well in my agency, I only keep one or two high ticket clients, which pay me in lakhs. I don't scale it to 10. I don't want to go straight away in crores per month. नहीं चाहिए मुझे यार. I'm self-aware because I'm playing for 100 crores in next 10 years, not just 1 crore in 1 year. But I hope uh, you, you got sufficient enough of answer over here. Stop comparing and start focusing on your own executions in your life. ठीक है? And freelancing में बहुत सारे ऐसे मिलेंगे जो तीन या चार में काम करवाना चाहेंगे, वो उनके साथ काम कर लो, बाकी बहुत सारे मिलेंगे आपको फ्यूचर में। सो ये दोनों ही जो आपने प्रश्न पूछे ना, उसको दस साल के अंदर देखो, ना ही कि दस महीने के अंदर। ठीक है? तब तक चाहे आप YouTube पे ग्रो ना हो सको चलेगा, Instagram पे ग्रो ना हो सके चलेगा, ठीक है?
Got it, got.
वो वो सब ग्रो होने में मत जाओ, अपना ग्रोथ कलेक्टिवली देखो दस साल का।